दोस्तों इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे दो हज़ार तेरह के जीके के आए हुए क्वेश्चंस अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में। तो दो हज़ार तेरह में किस टाइप्स के क्वेश्चंस आए थे और इस साल किस टाइप्स के क्वेश्चंस आ सकते हैं, इस वीडियो को देखने के बाद आपको पता चल जाएगा और आपकी तैयारी भी हो जाएगी। और तैयारी होगी तो कंपटीशन निकल जाएगा, कंपटीशन निकल जाए तो एडमिशन हो जाएगा, एडमिशन हो जाएगा तो आपकी करियर बहुत अच्छा हो जाएगा। तो दोस्तों चलिए फटाफट करते हैं क्वेश्चंस को। पहला क्वेश्चन दो हज़ार तेरह का देखते हैं, which is the capital of Spain. Capital of Spain कहाँ है, स्पेन की राजधानी कहाँ है? तो पहला का है बी, मैड्रिड। ठीक है, मैड्रिड में है स्पेन की राजधानी। तो राजधानी भी पूछे जाते हैं, इसीलिए और भी देशों का राजधानी के बारे में जरूर आप लोग पढ़िएगा। क्वेश्चन दूसरा देखते हैं। आप नोट्स ये बनाइएगा कि कौन सा देश का राजधानी कहाँ पे है। ज्यादातर आप यूरोप, अमेरिका और एशिया के कुछ खास इंपॉर्टेंट देश के बारे में ही पढ़िएगा। ठीक है, क्वेश्चन दूसरा देखते हैं, फटाफट देखते हैं, देखिए देर नहीं लगाते। Ranji Trophy is associated with, Ranji Trophy किस खेल से संबंधित है? तो क्रिकेट से है। देश में तो क्रिकेट बहुत फेमस है और रणजी ट्रॉफी जो है वो क्रिकेट से ही संबंधित है। तो क्वेश्चन दूसरा का आंसर है बी। तीसरा देखिए, Leander Paes is a famous Indian player of. Leander Paes और महेश भूपति, ये दोनों का जोड़ी बहुत ही इंपॉर्टेंट मानी जाती है, बहुत ही शानदार जोड़ी है लिएंडर पेस और महेश भूपति। तो क्वेश्चन तीन का जो आंसर है वो है ए, टेनिस से। Leander Paes famous Indian player है किसके? टेनिस के। तो तीन क्वेश्चंस हो गया। देखिए फटाफट फटाफट करेंगे, ज्यादा समय नहीं लेंगे, जिससे आपका भी समय बचे और तैयारी भी हो जाए। क्वेश्चन चार है दो हज़ार दो हज़ार तेरह का कि N C E R T is connected with. N C E R T film से कनेक्टेड है, स्पोर्ट्स, एजुकेशन और लॉ। तो आप जानते ही हैं कि एन सी ई आर टी के बुक पढ़ना चाहिए। तो क्वेश्चन चार का जो आंसर है सी, एन सी ई आर टी जो संबंधित है वो शिक्षा से है, एजुकेशन से है। अब क्वेश्चन पांचवा देखते हैं, Tsunami had struck Andaman and Nicobar in. Tsunami Andaman Nicobar में कब आया था? तो क्वेश्चन पांच का जो आंसर है ए, दो हज़ार चार में सुनामी आया था अंडमान और निकोबार में। अब सुनामी नहीं पता है तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि सागर में, समुद्र में तीन ताड़ बहुत ऊंची एकदम पानी आता है और पानी आके पूरे टापू पे भिंगो के चला जाता है, डुबो के चला जाता है। मतलब समझिए कि जैसे लहरें आती है ना समुद्र में, तो छोटी छोटी लहरें आती है, लेकिन बहुत बड़ा लहरें आए, बहुत बीस तल्ला बिल्डिंग के बराबर, बीस माला बिल्डिंग के बराबर लहरें आए और पूरे देश को डुबो के चला जाए, उसको बोलते हैं सुनामी। तो अंडमान निकोबार में कब आया था? दो हज़ार चार में आया था। तो क्वेश्चन पांच का आंसर है दो हज़ार चार ए। अब छठवां क्वेश्चन देखते हैं, Kofi Annan is the, Kofi Annan क्या थे?
अभी तो नहीं है, लेकिन ये उस साल का क्वेश्चन था तो ये पूछ लिए जाते हैं यूनाइटेड नेशंस के बारे में। तो क्वेश्चन सिक्स का जो आंसर है former secretary general of U N, secretary general ना है कि प्रेजेंट, फॉर्मर पहले के, अभी के नहीं है, तो फॉर्मर यानी पहले के सेक्रेटरी जनरल है यूनाइटेड नेशंस के। यूनाइटेड नेशंस के बारे में क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं जनरल नॉलेज में, ठीक है। तो यूनाइटेड नेशंस के बारे में ज़रूर आप गूगल पे सर्च कीजिएगा और अभी के करंट सेक्रेटरी जनरल कौन है, ठीक है, अभी का सेक्रेटरी जनरल कौन है यू एन का, आप नोट्स बना लीजिएगा। आपका अपना हैंड राइटिंग का नोट्स जो होगा एग्जाम से पहले बहुत ही इफेक्टिव होता है, बहुत ही लाभ लाभदायक होता है। तो क्वेश्चन छः का आंसर है बी। अब सात देखते हैं, P D S stand for, P D S किसके लिए स्टैंड होता है? देखिए फुल फॉर्म देखिए पी डी एस का क्या हो सकता है, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, ठीक है। पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम यानी पब्लिक के जो स्कीम्स है उसके डिस्ट्रीब्यूट कैसे करें, जैसे अनाज बांटना है, टॉयलेट बनवाना है, तो पब्लिक में चीज़ों को बांटने को पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम बोलते हैं। तो P D S stands for public distribution system. Question सात का आंसर है सी। क्वेश्चन आठ देखिए, quartz is made of, quartz किसका बनता है? क्वार्ट्ज एक मटेरियल है, किसका बनता है? तो क्वेश्चन आठ का जो आंसर है बी, सिलिकॉन एंड ऑक्सीजन को मिला के क्वार्ट्ज बनता है। क्वार्ट्ज एक क्रिस्टल होता है, ठीक है, बहुत ही इसका इस्तेमाल होता है बहुत ही जगह। तो क्वार्ट्ज जो बनता है वो सिलिकॉन एंड ऑक्सीजन को मिला के बनता है, ये आप दिमाग में रट लीजिएगा, ठीक है। अब नौ नौवां क्वेश्चन देखते हैं। नौवां क्वेश्चन कहते हैं मम्मी is. Mummy क्या होती है कि कहीं कहीं किसी देश में इंसान मर जाता है तो उसको कुछ बॉडी पे लेप लगा के उसकी मूर्ति बना दी जाती है। तो क्वेश्चन नाइन का जो आंसर है वो सी है, एम्बेल्ड डेड बॉडी, ठीक है, मतलब डेड बॉडी तो है लेकिन उसके ऊपर कुछ लेप लगाया गया है तो उसको बोलते हैं मम्मी, ठीक है, कुछ लेप लगा के मूर्ति बनाया जाता है उसको बोलते हैं मम्मी, ठीक है। क्वेश्चन नाइन का सी आंसर है। सिर्फ डेड बॉडी नहीं है, एम एम्बैल्म्ड डेड बॉडी मतलब एक लेप लगाया हुआ डेड बॉडी को मम्मी बोला जाता है, ठीक है। वो हम मम्मी पापा वाला मम्मी नहीं है, ये मम्मी मरने के बाद जो बॉडी होती है, आप किसी किसी आप देखे होंगे फिल्मों में देखे होंगे कि मरते हैं इंसान, उनको मूर्ति बना, उन खुद क्या है, खुद का रियल मूर्ति बनाई जाती है लेप लगा के, उसको बोलते हैं मम्मी। क्वेश्चन दस देखते हैं, Who formulated first the laws of planetary motion? किसने फॉर्मुलेट किया था लॉज ऑफ प्लानिटरी मोशंस को? तो क्वेश्चन टेन का जो आंसर है केपलर। केपलर ने प्लानिटरी मोशंस को फॉर्मुलेट किया था। तो केपलर लॉ जीके में पूछ लेता है। तो वैसे तो ये साइंस का क्वेश्चन है और जीके का मतलब होता है कि कहीं का भी क्वेश्चंस पूछ लेना। जीके मतलब जनरल नॉलेज, मेडिकल का भी पूछ सकता है, सोशल साइंस का भी क्वेश्चंस आ सकता है और साइंस का भी आ सकता है, लैंग्वेज का आ सकता है, देश का आ सकता है, करेंसी का आ सकता है। तो किस टाइप्स के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, अगर क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तभी पता चलता है। और जितना क्वेश्चन सॉल्व करेंगे उतना आपका कंसेप्ट क्लियर होगा, उतना आपको आइडिया होगा, आपकी तैयारी होगी अच्छी और आपका सिलेक्शन हो जाएगा। ठीक है, तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक you take good care of yourself. Notes बनाते रहिए जीके और indo islamic culture के। Thank you.